अब हम करेंगे QUESTION NO. 33। इसमें लिखा है state and prove basic proportionality theorem. Basic proportionality theorem यानी कि बीपीटी, जिसे हम शॉर्ट में क्या कहते हैं बीपीटी, उसकी हमें स्टेटमेंट लिखनी है बच्चा और प्रूफ देना है। स्टेटमेंट तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जो इसका प्रूफ है ना बच्चा, एक मैंने सेपरेट वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है और उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, आप उस लिंक के थ्रू इसका प्रूफ समझ सकते हो बच्चा। तो पहले हम स्टेटमेंट समझेंगे, फिर उसके बाद इसका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है ना वो हम करेंगे, इसका जो सेकंड पार्ट है इस QUESTION NO. 33 का। तो ध्यान से समझना स्टेटमेंट क्या है इसकी। ठीक है, if a line is drawn parallel to one side of a triangle, देखो ट्रायंगल की बात हो रही है तो पहले हम एक ट्रायंगल ही ड्रॉ कर लेते हैं। एक ट्रायंगल हमने ड्रॉ कर लिया और इसको नेम दे देते हैं ए बी सी, ए बी सी। इसमें लिखा है if a line is drawn parallel to one side of a triangle, किसी भी एक साइड के पैरेलल हमने एक लाइन ड्रॉ करी है, किसी भी साइड के पैरेलल, चाहे वो बीसी के पैरेलल भी कर सकते हैं, हम एसी के भी कर सकते हैं, एबी के भी कर सकते हैं। और आगे लिखा है to intersect other two sides, वो जो लाइन पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे ना किसी भी साइड के, वो बाकी दो साइड्स को इंटरसेक्ट करेगी डिस्टिंक्ट पॉइंट्स पे, अलग अलग पॉइंट में। मान लो मैं बीसी के पैरेलल एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करता हूं, बीसी के पैरेलल लाइन सेगमेंट कुछ इस तरह से जाएगी, ओके बच्चा, और ये बाकी दो साइड्स को डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट मींस अलग अलग पॉइंट पे कट करेगी। मान लो ये ए बी को डी पे इंटरसेक्ट कर रही है और ए सी को ई पे कर रही है, तो DE पैरेलल टू BC हो गई, और DE अदर टू साइड को दो अलग अलग पॉइंट पे, कौन से दो अलग अलग पॉइंट है, डी और ई पे इंटरसेक्ट कर रही है। तो गिवन में हमें ये रहता है थ्योरी के अकॉर्डिंग, गिवन हमारा क्या रहता है कि DE पैरेलल टू BC है। तो अगर हमें ये पता है कि DE पैरेलल टू BC है तो हम इस थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या कह सकते हैं, that the other two sides, other two side means जिस साइड के पैरेलल हमने लाइन ड्रॉ करी है उसको छोड़ के बाकी दो जो साइड बचती है, कौन सी बचती है बच्चा, ए बी और ए सी बच रही है इसमें, are divided in the same ratio. ये जो लाइन है ना, ये टू लाइन ए बी और ए सी सेम रेशियो में डिवाइड होगी, और उनको कौन सेम रेशियो में डिवाइड करेगा, line segment DE which is parallel to BC. तो डी अगर ए बी को डिवाइड करती है तो रेशियो क्या बनेगा, देखो बच्चा, ये डी पे डिवाइड हो रही है line A B, A D upon D B, ये रेशियो बनेगा। और जब ई जो है ए सी को किसी रेशियो में डिवाइड करेगी तो वो रेशियो क्या होगा, AE, देखो ई के ऊपर वाला पार्ट AE और ई के नीचे वाला part EC, okay, AE upon EC, दो रेशियो बनेंगे। और अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरम अगर DE पैरेलल टू BC है, if only if DE parallel to BC हमें दिया हो तो हम इन दोनों रेशियोज को इक्वल ले सकते हैं। क्यों लिखा ना, other two side are divided in the same ratio, okay. तो ये किससे मिलेगा हमें रिजल्ट, बाय बीपीटी। अगर मान लो ये क्वेश्चन स्टैंड अलोन आ जाता है, अलग से आ जाता है, तो आपको स्टेटमेंट और थ्योरम प्रूव करने की जरूरत नहीं है, हम डायरेक्ट बाय बीपीटी लिख के कर सकते हैं, ओके। तो अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्या गिवन है, देखो लिखा इन ट्रायंगल एबीसी, मैंने ऑलरेडी एबीसी ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया जिसमें DE पैरेलल टू BC है, ओके, DE पैरेलल टू BC भी हो गया इसी ट्रायंगल में। अब देखो AD हमें x दिया है बच्चा, AD x दिया है और DB x minus two है, DB कितना है x माइनस टू, और AE x प्लस टू है, और EC x minus one है, ये सब हमें गिवन है। और then using the above result, above result means जो बीपीटी को यूज करते हुए, यानी कि Basic proportionality theorem को यूज करते हुए हमें वैल्यू ऑफ एक्स निकालनी है। तो अब तो बेटा बहुत आसान हो गया, मैंने रेशियो इधर लिख दिया है। अब जस्ट इन रेशियो में वैल्यू डाल दो। AD किसके इक्वल है, x के, DB x minus two के इक्वल है, फाइन, और AE x plus two के, और EC x minus one के। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कराओ, जैसे कि x into x minus one लिखेंगे पहले हम, x multiply x minus one is equal to x minus two into x plus two. देखो ये वाला x minus two पॉइंटर पे ध्यान देना, मल्टीप्लाई होगा किससे, x plus two से, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया। अब देखो बच्चा, ये जो x है ब्रैकेट के बाहर है, ब्रैकेट के अंदर वाली दोनों टर्म से मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा x स्क्वायर, और x को माइनस वन से करेंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा, इज इक्वल टू इधर क्या हो सकता है बच्चा, a minus b a plus b की फॉर्म है इधर हमारे पास, और a minus b into a plus b हम आइडेंटिटी यूज कर सकते हैं a square minus b square की, यस सर कर सकते हैं। तो यानी कि a की जगह x, x स्क्वायर और b की जगह टू, तो माइनस टू स्क्वायर। अब नेक्स्ट है बच्चा x स्क्वायर माइनस एक्स को भी ऐसे लिख दो, is equal to x square और माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा, टू स्क्वायर फोर होता है, तो यहाँ माइनस फोर आ जाएगा। अब लाइक टर्म्स कलेक्ट करेंगे, like x square plus x square, L H S में पहले से तो हम लिख दिया, और आर एच एस में जो एक्स स्क्वायर है वो एल एच एस में जाके माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और एल एच एस में ऑलरेडी माइनस एक्स है वो भी हम एज इट इज लिख देंगे, इज इक्वल टू, अब आर एच एस में क्या बचेगा, माइनस फोर, तो आर एच एस में हम माइनस फोर को लिख देंगे। ओके, अब c plus x square minus x square cut हो गया, अब minus x is equal to हमारे पास क्या आ गया, minus four, minus minus cut हो जाएगा तो x is equal to four, so x is equal to four हमारा आंसर आ गया।